नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग vector Identity नंबर एट को डिस्कस करेंगे। देखिए मेरे प्यारे व्यूअर्स, इसके पहले हम लोगों ने टोटल सेवन vector Identities को डिस्कस किया है। ओके, और ये vector Identities बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, तो इसके पहले हम लोगों ने जितने भी vector Identities को डिस्कस किया था वो सब हम लोग स्टेप टू स्टेप प्रूफ किए थे सारे vector Identity को। बट आज हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो vector Identity लिए हैं इसका प्रूफ हम लोग सारा प्रूफ जो है स्टेप टू स्टेप यहाँ पर लिख के रखे हैं। बस आपको स्टेप्स बताएंगे और आप इस चीज़ को डेफिनेटली समझ जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स, यहाँ पर देखिए हमारे पास जो vector Identity है वो क्या है, arrow del cross phi arrow F is equal to arrow del phi cross arrow F plus phi arrow del cross arrow F. हमें इसे प्रूफ करना है। तो इसको प्रूफ करने के लिए हम लोग क्या करेंगे कि लेफ्ट हैंड साइड वाले को अलग प्रूफ करेंगे और राइट हैंड साइड वाले को अलग प्रूफ करेंगे और फिर देखेंगे कि क्या दोनों इक्वल आ रहा है। अगर इक्वल आ रहा है तो ये vector Identity प्रूफ हो गया। ओके, सो हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड वाले को प्रूफ करके रखा है। लेफ्ट हैंड साइड वाला क्या है, arrow del cross phi arrow F है, अर्थात हमें क्या करना है, फाई एरो एफ का Curl निकालना है ना। डेल क्रॉस जो है ये Curl को रिप्रेजेंट करता है। तो हम लोग क्या कर क्या कर रहे हैं, एरो एफ को ले लिए F one I cap plus F two J cap plus F three K cap और इससे फाई को मल्टीप्लाई किए ताकि हमें phi F one I cap plus phi F two J cap plus phi F three K cap मिल सके। एंड फिर क्या किए, arrow del cross phi arrow F को डायरेक्ट डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिखे और इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व किए तो हमें इसका यहाँ पर रिजल्ट मिला जो इस पिंक कलर से हम लोग लिख के रखे। डिटर्मिनेंट को सॉल्व करने के लिए पहले आई कैप करने आई कैप के लिए आपको क्या करना है, इसको इसके साथ लेकर के जाना है और इसको इसके साथ। ओके, जे कैप के लिए आपको क्या करना होगा, इसको इसके साथ और इसको इसके साथ लेकर के जाना है। वहीं अगर आप के कैप की बात करो तो के कैप के केस में आप इसको इसके साथ और इसको इसके साथ, ठीक। तो इस डिटर्मिनेंट को जब आप सॉल्व करते हो तो आपको ये वाला हिस्सा मिलता है, ये जो आप देख रहे हो ये वाला, ठीक है, ये पूरा आई कैप जे कैप और यहाँ नीचे के कैप का लिखा हुआ है। यहाँ पर देखिए मेरे प्यारे व्यूअर्स, यहाँ पर क्या है ना, हमारे पास फाई डेल एफ थ्री आ रहा है, फाई एफ टू आ रहा है, इसी प्रकार से जे और के कैप में भी आपको मिलेगा। तो हमें क्या करना है, हमें इसे डिफरेंशिएट करना होगा जो वेरिएबल नीचे है। ओके, अगले स्टेप में जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पर करके रखा है, हम लोग आपको थोड़ा सा बताते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए फाई एफ थ्री है, तो पहले क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे फाई को कांस्टेंट रखे और एफ थ्री को डिफ्रेंशिएट किए del F three by del Y. उसी प्रकार फिर एफ थ्री को कांस्टेंट रखे और फाई को डिफ्रेंशिएट किए del phi by del Y. उसी प्रकार यहाँ पे देखिए फाई को पहले कांस्टेंट रखे और एफ टी को एफ टू को डिफ्रेंशिएट किए, that is del F two by del Z.
उसी प्रकार एफ टू को कांस्टेंट रखे और फाई को डिफ्रेंशिएट किए del phi by del z. वही चीज़ आपको इसके साथ, इसके साथ, इसके साथ और इसके साथ भी करना है। तो आपको ये पूरा जो ग्रीन से लिखा हुआ है ये आपको मिलेगा, ये वाला जो ग्रीन से लिखा हुआ है, इसको हम लोगों ने क्या किया है, इक्वेशन नंबर वन ले लिया। ये हमारा वैल्यू हो गया इक्वेशन नंबर वन जो है, ये वैल्यू हो गया किसका, एल एच एस का। अब चलिए राइट हैंड साइड वाला जो है उसे देखते हैं। मेरे प्यारे व्यूवर्स देखिए राइट हैंड साइड में हमारे पास दो हिस्सा है, ओके, एक तो ये वाला हिस्सा है और एक ये वाला। तो क्या करेंगे, दोनों का अलग-अलग वैल्यू निकालेंगे और दोनों को ऐड करेंगे तो आप ये पाएंगे कि हमारा जो इक्वेशन नंबर वन था इसका वैल्यू उससे इक्वल आ रहा है। यहाँ पे देखिए हम लोगों ने पहले क्या किया है, arrow del phi cross arrow F ये निकाला है। यहाँ पर ये जो एरो डेल फाई है ये क्या है, ये है ग्रेड फाई। ग्रेड फाई बोले तो ग्रेड फाई है ना, मतलब Gradient फाई। अब डेल का वैल्यू क्या होता है हमें पता है, I cap del by del x plus J cap del by del y plus K cap del by del z है ना, और इसमें फाई को मल्टीप्लाई करना है। ओके, तो हम लोग ये चीज़ यहाँ पर नहीं लिखे, हम लोग क्या किए हैं, हम लोग यहाँ पे जो है arrow del phi cross arrow F जो है इसको डायरेक्ट डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिखे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। अब डिटर्मिनेंट को कैसे सॉल्व करना है कुछ देर पहले ही हम लोग आपको बताएं। तो arrow del phi cross arrow F है ना, इसका वैल्यू यहाँ पर हमें ये जो पिंक कलर से लिखा हुआ है पूरा ये है, ठीक है। इसको हम लोग इक्वेशन नंबर टू ले लिए। अब जो दूसरा पार्ट है हमारा राइट हैंड साइड का, phi arrow del cross arrow F, इसको हम लोग यहाँ पर निकालें, ठीक है। Phi arrow del cross arrow F ये क्या है, देखिए arrow del cross arrow F क्या है, Curl एरो एफ है। पहले Curl एरो एफ का वैल्यू निकालेंगे और फिर इसमें क्या करेंगे, फाई मल्टीप्लाई कर देंगे। तो Curl एरो एफ के लिए हम लोगों ने डिटर्मिनेंट ले लिया और यहाँ पर फाई है बाहर में। ओके, सो पहले तो यहाँ पर देखिए इस डिटर्मिनेंट को सॉल्व करेंगे तो ये वाला हिस्सा आपको मिलेगा, ये वाला, और इसको फिर फाई से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक। तो यहाँ पर देखिए फाई से जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ये वाला वैल्यू मिलेगा, ये वाला, जिसको हम लोग इक्वेशन नंबर टू दे के रखें। अब जब आप यहाँ पर इक्वेशन नंबर और सॉरी इक्वेशन नंबर थ्री दे के रखें, अब जब आप इक्वेशन नंबर टू और इक्वेशन नंबर थ्री इन तीनों इन दोनों को एक साथ ऐड कर दोगे तो ये आपको इक्वेशन नंबर वन में जो वैल्यू है उससे इक्वल मिल जाएगा। तो आप एक बार ऐड करके देखिए। ओके, सो इस प्रकार से है ना हमारा जो vector Identity नंबर एट है वो कंप्लीट होता है। इसके बाद हम लोग और भी vector Identities को लेंगे। ये सारे vector Identities बहुत इंपॉर्टेंट है competitive examination point of view से और university examination point of view से, ठीक है। तो क्या करना है आपको, आपको क्या करना है, इक्वेशन नंबर यहाँ पर देखिए ये जो टू और थ्री है इन दोनों को क्या करना है आपको, केवल और केवल ऐड करना है। तो और वो जो ऐड करोगे आप, आपको वो इक्वेशन नंबर वन अर्थात इससे इक्वल मिल जाएगा। ओके, तो इतना काम आप खुद से कीजिए। हम लोग अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं। और इसके पहले का जितना भी vector Identities है अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक आपको playlist का नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।